तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आप लोग का काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि हम Paynearby का आईडी कैसे लेंगे, स्पाइस मनी का retailer id kaise लेंगे। काफ़ी भाई लोग का ये कमेंट आ रहा था, इसलिए मैं इस ये वीडियो बना रहा हूँ। और ये जो दोस्तों मैं प्रोसेस बताऊँगा आज मैं आईडी लेने का, वो बिल्कुल फ्री होने वाला है। यहाँ पे दोस्तों आपको एक रुपया भी चार्जेस नहीं लगेगा और आपको फ्री में जो है सो retailer id मिलेगा। तो कैसे मिलेगा उसके लिए आप इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक जरूर देखिए। इस वीडियो में दोस्तों आपको मैं ऐसा तीन तरीका बताने वाला हूं जिसके द्वारा जो है सो आप बिल्कुल उस तरीकों को अगर फॉलो करेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट जो है सो Paynearby हो या स्पाइस मनी हो या कोई भी दोस्तों एएफसी कंपनी हो, सभी का आपको retailer id मिल जाएगा। बस दोस्तों मैं जो प्रोसेस बताऊंगा वही आपको करना है। तो चलिए दोस्तों मैं वीडियो को यहाँ से शुरू करता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं कि retailer id लेने के लिए कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट का ज़रूरत पड़ता है। तो डॉक्यूमेंट में सबसे पहले जो है सो आपके पास पैन कार्ड होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप आईडी नहीं ले सकते हैं। और आपके पास जो है सो adhar card होना चाहिए जो सभी के पास रहता है। और इसके बाद आपके पास जो है सो बैंक पासबुक भी रहना चाहिए, यानी कि आपका कोई भी जो है सो सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट जो है सो होना चाहिए। अगर पासबुक आपके पास है तो भी सही है और डिजिटल पासबुक है तो भी सही है, आपका दोनों में काम हो जाएगा। उसके बाद जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है आपका काम करने का लोकेशन, कि आप किस जगह में जो है सो काम करेंगे। adhar card se paisa निकासी का काम जो है सो आप किस जगह पे करेंगे, वो भी जो है सो बहुत मायने रखता है। क्योंकि अगर आपको आईडी लेना है तो आपको लोकेशन भी पता करना चाहिए, मतलब पता होना चाहिए कि हम कौन सा लोकेशन में काम करेंगे। आपके पास एक दुकान होना चाहिए या तो आपके पास एक जो है सो सेटअप होना चाहिए जिसमें आप काम करेंगे। उसके बाद काफ़ी भाई लोग जो है सो कमेंट करेंगे कि हमारे पास जो है सो पैन कार्ड नहीं है तो हम मम्मी पापा के नाम से आईडी ले सकते हैं। तो दोस्तों अभी बिल्कुल ऐसा नहीं है। पहले कैसा था कि आईडी किसी के नाम से रहता था, आप एक बार लॉगिन कर दीजिए, उसके बाद किसी का भी adhar card se paisa निकालिए अंगूठा लगा के। लेकिन अभी जो है सो आप जितना बार ट्रांजैक्शन करेंगे उतना बार जो है सो जिसका नाम से आईडी है, जो एजेंट है, उसका फिंगर लगाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ये एनपीसीआई का जो है सो नया रूल है और ये दो हज़ार चौबीस में जो है सो लागू हुआ है। इसलिए जो है सो जो काम करेगा, मतलब अगर आप काम करेंगे तो आईडी जो है सो आपके नाम से ही लेना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ बात करते हैं कि जो है सो आईडी लेने में क्या-क्या प्रोसेस है और कैसे हमको डिस्ट्रीब्यूटर से कांटेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं जो है सो तीन तरीका आपको बताऊंगा। तो सबसे पहला तरीका है वो है डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू कांटेक्ट करके आपको retailer id लेना है। और दूसरा तरीका जो है वो है कि आप अपना मार्केट में जाइए, वहाँ पता कीजिए किसी से कि वो जो है सो किस तरह से आईडी लिया है और उसके पास अगर डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर होगा तो वो आपको जो है सो दे सकता है। मैं यहाँ नहीं बोल रहा हूँ कि वो आपको हंड्रेड परसेंट दे ही देगा, लेकिन काफ़ी लोग अच्छे होते हैं और आपका जो है सो वो हेल्प कर देंगे आपको डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर देने में। और जो तीसरा तरीका है वो है कि आप जो है सो उसका ऐप डाउनलोड कीजिए, जो भी आपको आईडी लेना है, Paynearby, स्पाइस मनी या तो कोई भी retailer id लेना है उसका आईडी आप जो है सो ऐप डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर में जाके और वहाँ से लॉगिन कीजिए और उसके बाद आईडी लीजिए, लेकिन वहाँ पे आपको जो है सो पेमेंट करना पड़ेगा। और सबसे पहला जो है सो आईडी लेने के लिए आप मतलब अगर डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू आईडी लेते हैं तो वहाँ पे जो है सो आप अपना जो नंबर है वो पहले से आप रजिस्टर नहीं किए होंगे तभी जो है सो उस नंबर से आपको आईडी मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि काफ़ी लोग हैं आएंगे और नीचे कमेंट करेंगे कि Paynearby id लेने के लिए इस नंबर पे कांटेक्ट करें, पे नियर स्पाइस मनी का आईडी लेने के लिए इस नंबर पे कांटेक्ट करें। तो दोस्तों आपको जो है सो उन लोग के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़ना है, नहीं तो आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है। तो सबसे पहला जो तरीका है वो डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर निकालना है। तो चलिए मैं बताता हूँ कि नंबर आपको कैसे निकालना है।
तो नंबर निकालने के लिए सबसे पहले जो है सो आपको अपने मोबाइल में या पीसी में जो है सो गूगल को ओपन करना है और गूगल को ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है Paynearby distributor contact number. उसके बाद आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसके आगे यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डाल देना है। तो जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए कि अगर आपका बिहार का कोई डिस्ट्रिक्ट है या तो यूपी का है, लेकिन दोस्तों बिहार में जो है सो Paynearby का आईडी जो है सो काफ़ी हमारे सब्सक्राइबर लोग हैं कि यहाँ पे Paynearby नहीं चलता है, स्पाइस मनी चलता है। तो आप सेम प्रोसेस है, आप उसी तरीके से इस बिहार में भी जो है सो आपको अगर स्पाइस मनी आईडी लेना है तो जहाँ पे Paynearby डिस्ट्रीब्यूटर लिखा है वहाँ पे आप स्पाइस मनी डिस्ट्रीब्यूटर लिख दीजिएगा और उसके आगे कॉन्टैक्ट नंबर लिख दीजिएगा। लिखने के बाद आप अपना जो है सो जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है यानी कि ज़िला है उसका नाम आप यहाँ पे लिख देंगे। उसके बाद आपको जो है सो स्टेट का नाम लिखना है। तो यहाँ से मैं चलिए अपना ही स्टेट का और ज़िला का नाम लिख देता हूँ। तो यहाँ से मैं जो है सो मेरा ज़िला जो है सो गिरिडीह है और मेरा स्टेट झारखंड है। तो यहाँ से देख सकते हैं Paynearby distributor contact number Giridih Jharkhand. इस तरह दोस्तों मैं अपना यहाँ पे लिख दिया हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों जितने सारे मतलब Paynearby के डिस्ट्रीब्यूटर होंगे वो सभी का जो है सो यहाँ पे नंबर आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं एक नंबर यहाँ पे शो कर रहा है। और इसी तरह से आप लोग भी अपना एरिया का जो है सो डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर इसी तरह से जो है सो कांटेक्ट करके खोज के और गूगल से निकाल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों गूगल में जो है सो आपको हर जगह का जो है सो नंबर मिल जाएगा। और यहाँ पे आप लोग खोजिए, काफ़ी नीचे तक जो है सो नंबर रहता है। लेकिन दोस्तों यहाँ से आपको जो है सो नंबर पे कॉल करना है। और लेकिन अगर इन लोग जो है सो अगर पैसा का डिमांड करते हैं कि आप हमको इतना पैसा देंगे तो हम आपका आईडी बना देंगे, तो और बोलेंगे कि पैसा आप जो है सो पहले पे कर दीजिए, हम आपका आईडी बना देंगे, तो दोस्तों आपको बिल्कुल भी पैसा पे मत करना है। अगर आपके पास डिस्ट्रीब्यूटर आके खुद से वो करता है, और मान लीजिए ये जो डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू जो होता है फ्री में होता है, लेकिन वो अगर से आपसे जो है सो दो चार सौ रुपया मतलब आने जाने का पेट्रोल वट्रोल का खर्चा मांगेगा तो आप दे सकते हैं, वो आपके ऊपर है। लेकिन दोस्तों आपको किसी को पैसा यहाँ पे एक रुपया भी नहीं देना है। खर्चा पानी के लिए दोस्तों आप दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ से इस तरह से जो मैंने बताया, इस तरह से जो है सो आप किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर का यहाँ से नंबर जो है सो निकाल सकते हैं। और एक और तरीका है कि आप जो है सो मार्केट में जाइए, वहाँ पे जो भी पहले से एफ़ सी I D चला रहा है उसको जो है सो डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर आप उससे भी मांग सकते हैं। लेकिन हमको तो नहीं लगता कि कोई मार्केट वाला जो है सो आपको डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर देगा, तो आपको यही सब जो है सो ऑनलाइन का ही सहारा लेना पड़ेगा। और यहाँ पे जो है सो इसी तरह से आप अपना स्टेट का नाम और अपना ज़िला का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप जो है सो सर्च करेंगे, यहाँ पे आप एक दो नंबर खोजिए और अगर मान लीजिए कि आप ये सब नंबर पे कॉल करते हैं और वहाँ से बोलता है, अगर बोलता है कि हम पहले डिस्ट्रीब्यूटर का काम करते थे अभी नहीं करते हैं, तो आप उसको बोलिए कि अभी जो जो अभी जो डिस्ट्रीब्यूटर का काम करता है उसका आप हमको नंबर दे दीजिए। तो हो सकता है कि वो आपको जो है सो डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर जो है सो आपको दे देगा। और यहाँ से जो है सो आप एक काम और भी कर सकते हैं, आप जो है सो Paynearby का कस्टमर केयर में कॉल लगा के जो है सो और वहाँ से भी जो है सो आप अपना डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर ले सकते हैं अपने एरिया का। तो Paynearby को कॉल करने के लिए जो है सो आप यहाँ पे Paynearby customer care number search करेंगे तो यहाँ से जो है सो Paynearby का यहाँ पे देख सकते हैं कस्टमर केयर नंबर भी आ गया। लेकिन दोस्तों कभी-कभी जो है सो ये नंबर पे नहीं लगता है, आप लोग ट्राई करते रहिएगा, लग जाएगा। नहीं तो आप और भी तरीके हैं जिससे आप जो है सो Paynearby का कस्टमर केयर से कांटेक्ट करके उसको अपने एरिया का डिस्ट्रीब्यूटर नंबर मांग सकते हैं। और दूसरा तरीका मैंने बताया कि आपको शॉपकीपर से जो है सो दुकान जो पहले से चला रहा है उसको डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर मांगना है। और तीसरा तरीका जो लास्ट तरीका है जो कि दोस्तों पेड है, उस उसमें आप जो है सो पेमेंट करेंगे तो ही आपको आईडी मिलेगा। तो उसके लिए जो है सो आपको सबसे पहले क्या करना है, आप अपने मोबाइल में जो है सो प्ले स्टोर को खोल लीजिएगा और वहाँ पे Paynearby का एप्लीकेशन को सर्च कर लीजिएगा। वहाँ से आपको जो है सो डाउनलोड कर लेना है और वहाँ से आप अपना नंबर वगैरह डाल के भी रजिस्टर करके और एक हज़ार रुपया का जो है सो पेमेंट करके और आप आईडी के लिए मतलब वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप जो है सो एक बार आप जिस नंबर से Paynearby में रजिस्टर कर लिए तो वो नंबर से फिर आपको डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू कभी भी जो है सो free में आईडी नहीं मिलेगा, आपको दूसरा नंबर से आईडी लेना पड़ेगा। और यहाँ से मैं बात करता हूँ कि अगर आप मान लीजिए कि एक हज़ार पे कर देते हैं तो आपको आईडी मिलने का कितना चांस है, क्योंकि काफ़ी भाई लोग बोलेंगे कि अगर हम एक हज़ार रुपया दे देंगे तो क्या हमको आईडी तुरंत मिलेगा। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आपको आईडी तुरंत मिलेगा। आपका जो है सो रजिस्ट्रेशन होगा, फिर आपका जो है सो वीडियो कॉल के ज़रिए केवाईसी होगा, फिर आप जहाँ पे काम करेंगे वैसा आपको लोकेशन दिखाना है, फ़ोटो वगैरह खींच के डालना है। और वहाँ पे जो है सो Paynearby की तरफ से या जो भी आप एफ सी I D लेंगे उसके तरफ से जो है सो एक डिस्ट्रीब्यूटर भेजा जाएगा और वो आपका जो है सो पूरा फुल केवाईसी करेंगे तो ही आपका आईडी चालू होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे भी रिस्क है, अगर आप एक हज़ार रुपया पेमेंट कर देते हैं तो इसका कोई भी पता नहीं कि कितने दिन में जो है सो आपके पास डिस्ट्रीब्यूटर आके केवाईसी करेगा और आपका आईडी चालू होगा। और काफ़ी भाई लोग हैं पूछते हैं कि मैं कौन सा थ्रू से आईडी लिया हूँ। तो दोस्तों मैं गूगल पे सर्च करके और डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर निकाला था और उनसे कांटेक्ट करके और आईडी लिए थे। तो दोस्तों हमको आईडी लेने का जो सो फ्री में मिला था, लेकिन हम खर्चे पानी के लिए जो सो आपको बताया था तो मैंने उसको तीन सौ रुपया दे दिया था। और मेरा जो है सो आईडी दोस्तों लगभग एक सप्ताह में मेरा Paynearby का आईडी चालू हो गया है, जो आईडी मैं दोस्तों यूज करता हूँ adhar card se paisa निकालने के लिए।
I hope दोस्तों आपका सभी डाउट जो है सो क्लियर हो गया होगा और आपको पता चल गया होगा कि कैसे जो है सो Paynearby का retailer id मिलता है। तो दोस्तों अगर आपका कोई भी अभी भी क्वेश्चन है तो आप हमको नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपका हर कमेंट का जो है सो मैं रिप्लाई देता हूं। तो आपका भी कमेंट का मैं रिप्लाई जितना जल्दी हो सकेगा उतना जल्दी मैं दे दूंगा। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मैं दोस्तों साइबर कैफ़े से रिलेटेड, स्क्रीन प्रिंटिंग से रिलेटेड वीडियो अपने चैनल पे लाते रहता हूँ। तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।